नमस्कार, मेरा नाम है dr puru dhawan और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम paralysis पेशेंट को एक्सरसाइज करवाएं तो किन किन चीज़ों का हम ध्यान रखें, क्योंकि अगर हम ये चीज़ों को समझ जाते हैं तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा ही हमें ये होता है कि हम paralysis पेशेंट को एक सही एक्सरसाइज करवा पाते हैं, समझा पाते हैं और उसका मैक्सिमम आउटपुट ले पाते हैं। क्योंकि जब हम paralysis पेशेंट को एक्सरसाइज करवाते हैं तो हमें लगता है कि हम हाथ पैर की एक्सरसाइज करवा रहे हैं, मगर जब डॉक्टर एक्सरसाइज करने के लिए कहता है तो उसका मतलब ये होता है कि आपने ब्रेन की एक्सरसाइज करवानी है। paralysis पेशेंट में नुकसान कभी भी हाथ पैर में नहीं होता। मैक्सिमम paralysis पेशेंट में जो नुकसान है वो ब्रेन के अंदर होता है। जब कभी नस फटती है, क्लॉट आता है, तो ब्रेन का वो हिस्सा जो पहले हाथ पैर को चलाता था वो कहीं ना कहीं डैमेज हो जाता है। और अगर हमने पेशेंट के अंदर रिकवरी लेकर आनी है, दोबारा से चलने लायक बनाना है, काम करने लायक बनाना है, तो हमें रिकवरी ब्रेन के अंदर ही मैक्सिमम चाहिए होती है। जो सारा ट्रीटमेंट होता है वो सारा का सारा ब्रेन के लिए होता है, एक्सरसाइज भी ब्रेन के लिए होती है। अगर हम इस बात को समझ जाते हैं तो हम वहाँ से हमारे लिए एक्सरसाइज को सिलेक्ट करना बहुत आसान हो जाता है। paralysis पेशेंट में सबसे आपने ध्यान के रखने एक्सरसाइज करवाते समय कि पेशेंट जिस एक्सरसाइज को करने में मोस्ट कंफर्टेबल है वो नहीं करवानी। अक्सर हम एक पैटर्न देखते हैं कि पेशेंट को जो एक्सरसाइज आसान लगती है पेशेंट उसे बार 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 करता चला जाता है। जिस एक्सरसाइज को करने में उसे दिक्कत महसूस होती है वो पाँच मिनट से भी कम टाइम करेगा और उसे छोड़ देगा, ये कह के कि मेरे से ये अभी नहीं हो रही, मैं ये वाली एक्सरसाइज कर लूँगा। तो पहले ध्यान के रखेंगे कि जो चीज़ कंफर्टेबली कर सकता है वो नहीं करवाना। मान लो कि अगर किसी को paralysis की दिक्कत है और वो साइकिल अच्छी चला लेता है, इसका मतलब ये नहीं कि हमने साइकिल उसे बार बार चलवानी है, साइकिल का काम ख़त्म। मान लो कि पेशेंट साइकिल बहुत अच्छी चला लेता है क्योंकि उसमें वो आराम से बैठ जाता है, उसे बैलेंस नहीं बनाना पड़ता। बट जब हम पेशेंट को खड़ा करते हैं और चलने के लिए बोलते हैं तो पेशेंट की जो चाल है वो सही नहीं है, उससे उसमें बैलेंस नहीं बनता। तो हम क्या करेंगे, उसे साइकिल चलवाएंगे या उसको बोलेंगे कि आपने साइकिल छोड़कर अब चलने की प्रैक्टिस करनी है, आपको बैलेंस बनाने की प्रैक्टिस करनी है। ऑब्वियस है, जो नहीं हो रहा, जो हमने करना है हम वो प्रैक्टिस करेंगे, वो है चलना, क्योंकि उसमें हमारी बैलेंस की एक्सरसाइज होगी। तो बैलेंसिंग एक्सरसाइज पे हम ध्यान देंगे, बैलेंसिंग एक्सरसाइज नहीं, बैलेंसिंग एक्सरसाइज करेंगे। और जो हम टाइम साइकिलिंग को देते थे, जो कि हम अच्छी कर लेते हैं, उसको छोड़ देंगे क्योंकि हम उसमें अच्छे हो गए हैं और वो हमारा पीछे बैक नहीं जाने वाला। तो हम इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। दूसरी चीज़ हम क्या करेंगे, जो भी एक्सरसाइज हम करवा रहे हैं किसी भी paralysis पेशेंट से, वो हाथ पैर के लिए नहीं है, इसको हम जान लें। जो भी हम एक्सरसाइज करवा रहे हैं वो ब्रेन के लिए, क्योंकि नुकसान ब्रेन में ही हुआ था, ब्रेन में ही क्लॉट आया था, ब्रेन का ही किस्सा डैमेज हुआ था। ब्रेन ने ही सीखना है दोबारा से उस पर्टिकुलर काम को करने में। अगर मेरी फिंगर्स बंद हो जाती हैं, खुलती नहीं हैं, तो अगर मैं पूरी आर्म की एक्सरसाइज करता रहूँगा तो मेरी उंगलियों में आराम नहीं आएगा। मेरा हाथ तो चलने लगा है, कोहनी चलने लगी है, बट मेरी फिंगर्स नहीं चलती। तो मुझे क्या करना है, जो मैं पहले अपने आर्म की एक्सरसाइज करता था जो ठीक हो चुका है उससे छोड़ दूंगा और अपने सारा का सारा टाइम मैं अपनी फिंगर्स को देना शुरू करूँगा कि मेरी फिंगर्स जो बंद हो जाती हैं वो खुलनी भी शुरू हो जाए। तो आपको टाइम मैनेजमेंट भी सीखना पड़ेगा एक्सरसाइज के साथ साथ कि किस एक्सरसाइज को टाइम ज़्यादा देना है, किस एक्सरसाइज को टाइम कम देना है। मेरा ये सजेशन होता है सारे paralysis पेशेंट को कि जो एक्सरसाइज आप आराम से कंफर्टेबली कर सकते हो, जिसको बहुत ईजिली कर लेते हो, उसको टाइम सबसे कम दो, मुश्किल से दो से चार मिनट, पाँच मिनट। जो एक्सरसाइज करने में आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत महसूस होती है, सबसे ज़्यादा दर्द महसूस होता है, सबसे ज़्यादा स्टिफनेस महसूस होती है, जिसमें आपको लगता है मैं गिर जाऊंगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, जिसको लेकर आपको फोबिया है, उसको फेस टू फेस हैंडल करो। उसके सामने इतने स्ट्रांग होकर खड़े हो जाओ कि वो जो एक्सरसाइज है वो छोटी लगने लगे। तो उससे क्या होगा कि आप उस पर कमांड पाना शुरू कर दोगे, उसमें आप और कंफर्टेबल होते चले जाओगे। जितने कंफर्टेबल आप उसमें होते चले जाओगे उतनी बेटर तरीके से वो एक्सरसाइज परफॉर्म कर पाओगे। और यही तो हमारा मोटिव था। अगर एक पेशेंट को सही से चलने में दिक्कत हो रही है तो हम उसको साइकिलिंग या स्विमिंग नहीं करवा सकते, उसको हमें वॉक ही करवानी पड़ेगी। अगर मेरी फिंगर, अगर मेरे को ये वाली मूवमेंट में दिक्कत है कि मेरी ये हाथ स्टिफ रहता है, ये उठता नहीं है, मैं शोल्डर की जितनी मर्जी एक्सरसाइज कर लूँ, क्या मेरा हाथ खुल जाएगा? नहीं खुलेगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एल्बो की एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। मुझे कोशिश करनी पड़ेगी कि मेरा हाथ खुले। अगर मेरा हाथ नहीं खुल रहा तो मैं इस पर लगा रहूँगा जब तक मेरा हाथ सीधा नहीं हो जाता, क्योंकि अगर ये सीधा नहीं होगा तो ये चलेगा नहीं हाथ, है ना। तो हमें अपनी जो लिमिटेशन है, जो एक पेशेंट को लिमिटेशन लग रही है एक्सरसाइज करने में, जहाँ उसे दिक्कत सबसे ज़्यादा महसूस होती है, उसी को मैक्सिमम टाइम देना होता है। तो अगर आप इस वीडियो को समझ गए होंगे तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहली चीज़ कि जो भी हम एक्सरसाइज कर रहे हैं वो हम अपने हाथ पैर के लिए कम और अपने ब्रेन के लिए ज़्यादा कर रहे हैं। हम अपने ब्रेन को ट्रेन कर रहे हैं एक पर्टिकुलर मूवमेंट को कमांड लेने में। जिस एक्सरसाइज में हमें सबसे ज़्यादा दिक्कत, दर्द, स्टिफनेस महसूस होती है, जिसको करने में हमें सबसे ज़्यादा परेशानी होती है, उसी एक्सरसाइज को हमने सबसे ज़्यादा करना है, सबसे ज़्यादा टाइम देना है। तीसरी चीज़ आपने जो ध्यान रखनी है, जो मैंने पहले नहीं बताई है, कि एक्सरसाइज को करने में एक सीक्वेंस होता है। जब भी हम paralysis पेशेंट में रिकवरी देखते हैं तो हम बड़े जॉइंट्स में, बड़ी जहां मसल्स ज़्यादा हैं वहाँ पे रिकवरी फास्ट देखने को मिलती है। तो अगर हमने किसी पेशेंट को रिकवर फास्ट करवाना हो तो हम एक सीक्वेंस को फॉलो करते हैं कि पेशेंट की जो लेग्स हैं वो पहले रिकवर हो जाएं, क्योंकि अगर लेग्स रिकवर हो जाती है तो पेशेंट अपनी एक जगह से दूसरी जगह जाने लायक बन जाता है, वो मार्केट जाने लायक बन जाता है, वो मंदिर जाने लायक बन जाता है, वो घर में आगे पीछे होने लायक बन जाता है, उसका हर काम हमें बेड पे नहीं करना पड़ता। तो सबसे पहले काम आपने क्या करना है, अगर paralysis अभी अभी हुआ है, पेशेंट नहीं चल पा रहा, नहीं खड़ा हो पा रहा, आज की तारीख में सारा का सारा फोकस एक ही जगह डाल दो, वो है पेशेंट को चलाने में।
क्योंकि अगर पेशेंट दोबारा से चलने लग गया तो आपकी ज़िंदगी की आधी दिक्कतें ख़त्म हो जाती हैं। उसके बाद जब हमारे लेग में मूवमेंट आनी शुरू हो जाए तो हम थोड़ा बहुत चलना शुरू करते हैं, फिर हमारा फोकस जाता है हमारे आर्म के ऊपर कि हमने आर्म की जो मूवमेंट है वो करवानी है। मगर इसमें भी ध्यान के रखना होता है कि जॉइंट है, हमारी जो रिकवरी स्टार्ट होगी पहले होगी शोल्डर में, फिर होगी एल्बो में, फिर होगी रिस्ट में, उसके बाद होगी फिंगर्स में। ये इसी सीक्वेंस में होगा क्योंकि यहाँ पर हमारी मसल्स बड़ी होती हैं और नीचे आते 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 छोटी होती चली जाती हैं। तो जो बड़ी मसल्स होती हैं उस पर कमांड लेना, उस पर दोबारा से मूवमेंट लेकर आना उतना आसान काम होता है। और एक फ़ायदा क्या होता है कि जितनी भी हमारी बड़ी मसल्स होती हैं उनमें फाइन मोटर स्किल्स नहीं होते, वो बहुत मोटा मोटा काम करती है। शोल्डर का काम क्या है, ये इसमें देखो कितना मोटा काम है ना, बस इतना ही करता है, वो कुछ करता नहीं है। मगर फिंगर्स कितना फाइन है ना, आप किस सुई धागा डालना हो, सेफ्टी पिन खोलनी बंद करनी हो, ये सारे फाइन मोटर स्किल्स होते हैं। और फाइन मोटर स्किल्स लाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और इस पर कंट्रोल बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, ब्रेन का भी कंट्रोल चाहिए होता है, मसल का भी कंट्रोल चाहिए होता है। तो जब भी आप एक्सरसाइज स्टार्ट करते हो तो मेक श्योर किया करो कि आपने एक्सरसाइज बड़े जॉइंट से छोटे जॉइंट की तरफ करनी होती है। दूसरा, अगर अगर आपको मसल्स में पेन, स्टिफनेस महसूस हो रही है तो दर्द की गोलियां मत खाइए, क्योंकि ये दर्द आपको हर रोज़ होगा और दर्द की गोलियां ज़्यादा खाते रहेंगे तो कुछ ना कुछ और ख़राब हो जाएगा। आपने ध्यान क्या रखना है कि दर्द है, स्टिफनेस है, तो पहली चीज़ सिकाई, तेल हम देते हैं, यहाँ से जितना ट्रीटमेंट साइंस इंजीनियरिंग का जाता है उसमें ऑयल का ट्रीटमेंट यूज़ किया जाता है, ऑयल दिया जाता है। तो अगर आप ऑयल की रबिंग करोगे तो क्या होगा, हीट जनरेट होगी और उस हीट से मसल्स रिलैक्स कर जाएंगी और जो पेन और जो दिक्कत आप महसूस कर रहे हो वो चला जाएगा। अगर आप इन चीज़ों को अपने माइंड में रख के किसी पेशेंट को एक्सरसाइज करवाओगे तो आपको उसमें अच्छी रिकवरी देखने को मिलेगी। तो अगर ये सारी बातें अपने ब्रेन में रख के किसी paralysis पेशेंट से आप एक्सरसाइज करवाओगे तो ऑब्वियस है उसको किसी और पेशेंट के कंपेरेटिव में ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। पर ध्यान क्या रखना है कि ब्रेन का ही ट्रीटमेंट है, ब्रेन की ही मेडिसिन है, ब्रेन की ही एक्सरसाइज है। हाथ पैर को कोई चोट नहीं लगी, मांस नहीं फटा, हड्डी नहीं टूटी, जो दिक्कत है वो सारी की सारी ब्रेन की है। तो सब कुछ हम जो कर रहे हैं वो ब्रेन के लिए ही कर रहे होते हैं, ब्रेन को दोबारा से प्रोग्राम कर रहे होते हैं, उसे दोबारा से सिखा रहे होते हैं कि आपको दोबारा से काम करने लायक कैसे वो बनाए। मैं उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप काफ़ी कुछ समझ गए कि paralysis पेशेंट को एक्सरसाइज करते समय किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। फिर भी माइंड में कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना चाहते हो, डॉक्टर्स अवेलेबल हैं, मैं अवेलेबल हूँ, उनसे बात कीजिए और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कीजिए परमानेंटली। इसके साथ चलने की आज्ञा दीजिए। नमस्कार।